आप सभी का स्वाधत है हमारे चैनल पर हमारे चैनल दो लाइक करना मत भूले और हाँ इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए आज हमारो जो वीडियो होने वाला है वो काफी खास होने वाला है क्योंकि आज हमारे वीडियो में हम हमारे फूड लवर दर्शकों के लिए लाए है एक बहुत ही ऑथेंटिक और एक बहुत ही नई रेसिपी ये रेसिपी जादा करकर जो आगरी या फिर कोली लोग है वो बन होता है आज हम इनकी जो authentic dish है यानि जो ये परंपरा से बनाते आ रहे है वो dish की recipe देखेंगे आगरी और कोली लोगों के खाने में जादा तर मचली चावल इन चीजों की भरमार होती है तो ये जो हमारी dish है वो इसी तरह की एक dish है आज के हमारी dish है प्रॉंस मसाला ये बेसिकली प्रॉंस की dish है जो आगरी style में पकाई गई है ये dish पकाने के लिए हमें चाहिए प्रॉंस कटा हुआ प्याज कटी हुई धनिया कटा हुआ टमाटर आगरी मसाला हल्दी नमक स्वादा नुसार और ओइल सबसे पहले हमें cooking पैन में थोड़ा से तेल गरम करते है अगर आप health conscious हो तो आप olive oil भी ले सकते हो और जैसे ही तेल गरम होता है हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा lesson मिर्ची प्याज lesson को अच्छी तरह से fry करना है जैसे ही हमें दिखता है कि प्याज लाल रंका हो रहा है हम इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर और फिर इसे अच्छी तरह से भून लेंगे इससे अच्छी तरह से भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे अगरी मसाला थोड़ी सी हल्दी नमक स्वादा नुसार और इसको अच्छी तरह से भून लेंगे जब तक प्यास को तेल चूटता है तब तक हमें इसे भूनना है एक बार प्यास को तेल चूटा तो हमें इसमें डालेंगे फ्रेश प्रॉंस प्रॉंस को अच्छी तरह से भूनना है इस मसाले के साथ जब तक प्रॉंस और मसाले एक जूट नहीं होते हमें इसे भूनते रहना है अब हम इस पर रखेंगे ढकन और दीमियाज पर इसे पकाते रहेंगे ढकन लगबख 10-15 मिनिट आपको इसके ओपर रखना है क्या सुगं दा रहा है क्या आपको भी सुगं दा रहा है अब हमारी जो डिश है वो लगबख तयार हो चुकी है हम इसे करेंगे सर मुझे तो अब रहाने जा रहा है मुझे ऐसा लग रहा है मैं कब इस डिश को खा रहा हूँ आप भी ये डिश जरूर बनाईए और हमें बताईए कमेंट्स में कि आपकी ये डिश कैसे बनी अगर आपको आगरी मसाले की जो रेसिपी है वो चाहिए तो भी आप हमें कमेंट्स में बताईए तो हम हमारा जो आगला वीडियो है वो इस मसाले के रेसिपी पे बनाएंगे अपने प्राउंस की मसाला तो बना लिया पर आप कुछ भूल रहा है बिलकुल सही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और इस वीडियो को आपके फूरी दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए